आप सभी को मेरा प्रणाम। Herbal remedies and nature's treasure में आपका स्वागत है। साथियों, आज बात करेंगे पारिजात की। ओलिएसी फैमिली का ये मेंबर है, Nyctanthes_arbor_tristis के नाम से जाना जाता है। वंडरफुल medicinal प्लांट है और इसके औषधीय गुणों के लिए आप इसके पत्र, इसके फ्लावर्स, इसके बीज और इसके stem का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अंदर विभिन्न प्रकार के केमिकल कंपाउंड पाए जाते हैं। मैं कहूँ शायद ही कोई ऐसा डिसऑर्डर हो जिसमें इसका इस्तेमाल ना किया जाता हो। ऐसा पुराणों में भी वर्णन है कि श्री कृष्ण भगवान इसको स्वर्ग से पृथ्वी पर लाए थे। इसके सुंदर वाइट ऑरेंज कलर के फूल होते हैं और इनको हमें कलेक्ट करके रख लेना चाहिए और फिर हम इसको बारह मास वात, पित्त, कफ तीनों के शमन के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत अच्छा ये कार्य करता है। आओ जानें इसके अंदर क्या-क्या पाया जाता है। जो इसके फ्लावर्स होते हैं मुख्यतः उनके अंदर crocetin पाया जाता है, इसकी stem के अंदर santonin पाया जाता है और इसके leaves के अंदर स्टिग्मास्टेरोल, बीटा सीटास्टेरोल, ओलिनोलिक एसिड पाया जाता है और विभिन्न प्रकार के सैलिसाइलेट्स के इसके अंदर सॉल्ट्स भी पाए जाते हैं, जैसे कि मिथाइल सैलिसाइलेट पाया जाता है और इसके कई सब्स्टिट्यूट्स भी इसके अंदर पाए जाते हैं जो एनाल्जेसिक और पेन किलर का कार्य करते हैं। अमायरिन भी एक मुख्य घटक है जो antioxidant, anti inflammatory activity show करता है। साथियों, अब हम विधिवत इसकी चर्चा करें। ये जो बीज आप देख रहे हैं, इन बीज का अगर आप पेस्ट बना लेंगे, किसी भी प्रकार की गंजपन की समस्या हो, गंजपन की समस्या हो या इंद्रलुप्त की समस्या हो, एक ही बात है, बाल उड़ जाते हैं, चाहे वो बैक्टीरियल इन्फेक्शन से चाहे फंगल इन्फेक्शन से, किसी भी कारण से या मेटाबॉलिक डिस्टर्बेंस के कारण अगर बाल उड़ जाते हैं तो इसका पेस्ट बनाइए और सर के ऊपर लगा दीजिए। लंबे घने काले बाल आपको बहुत जल्दी आ जाएंगे। बहुत अच्छा ये कार्य करता है। इस मौसम में, इसके मार्च के मौसम में और अच्छे से पक जाते हैं। आप इसको हार्वेस्ट करके रख सकते हैं। इसके जो पत्र देख रहे हैं, इसका स्वरस बनाकर आप sciatica की प्रॉब्लम के लिए, रेमिटेंट Fever को cure करने के लिए, या फिर एक Fever होता है जिसमें हम चिकनगुनिया Fever कहते हैं। चिकनगुनिया Fever महीनों महीनों तक एंटीबायोटिक या एनाल्जेसिक आप खाते रहिए, जॉइंट पेन नहीं जाता है। आप इसका तीन बार क्वाथ पिएंगे, मात्र काढ़ा बनाकर पिएंगे तो चिकनगुनिया का ना केवल Fever सही होगा बल्कि जॉइंट पेन जो होता है वो भी आसानी से ठीक हो जाता है। एंटी आर्थराइटिक एक्टिविटी इस प्लांट की है, Antiviral एक्टिविटी इस प्लांट की है, anti bacterial, anti fungal, anti leishmanial, यह एंटी डायबिटिक प्रॉपर्टीज़ भी रखता है।
hepatorprotective है, फ्री रेडिकल स्केवेंजिंग एक्टिविटी इस प्लांट की है। इसके साथ साथ इस प्लांट के पत्र का जूस पेट के विभिन्न प्रकार के कीड़ों के निवारण के लिए भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। पेट के कीड़े कैसे भी हों, आप इसका जूस बनाइए और शहद मिलाकर पिला दीजिए। ये कह सकता हूँ मैं, it is a medicine of pain of ambiguous origin. आपके शरीर में अगर कोई पीड़ा है, दर्द है, खिंचाव है, मोच है, सूजन है, किसी भी कारण से हो, आपको कारण कई बार नहीं पता होता है, तो ये उसको भी ठीक करता है। यह वात पित्त कफ तीनों में बैलेंस बनाने का कार्य करता है। वंडरफुल इम्यूनोमोडुलेटर है। इसकी anthelmintic activity, antifilarial activity, anti leishmanial activity, anti ulcer activity, anti asthmatic activity. यह bronchodilator भी है। यह हिस्टामिन के लेवल पे भी कार्य करता है। बॉडी में एंटी हिस्टामिन एक्टिविटी होने के कारण एक्साजरेटेड अगर हिस्टामिन्स का लेवल बढ़ गया है तो उनको भी रेगुलेट करने का ये कार्य करता है। गुणों में ये महान है। cultivation इसका बहुत सिंपल, आप सीड के माध्यम से कर सकते हैं। कटिंग के माध्यम से भी हार्मोनल treatment अगर हम दें तो कटिंग के माध्यम से भी इसका propagation किया जाता है। और इसके जो फ्लावर्स होते हैं उससे डाई भी बनाई जाती है और इसके जो फ्लावर्स होते हैं वो इमीनागॉग का कार्य करते हैं, फीमेल हार्मोन को रेगुलेट भी करते हैं। मित्रों, कॉशन एक आपको लेना पड़ेगा, कई बार पीरियड्स के समय इसके पत्र का ज़्यादा डिकॉक्शन नहीं पीना चाहिए, मेंस्ट्रुअल फ्लो बढ़ जाता है। उस समय इसका आप कम मात्रा में सेवन करें, एक या दो पत्र से ज़्यादा ना लें। और अगर आपके पास फ्लावर्स हों तो वो सबसे उत्तम होता है। फ्लावर्स को आप इसको कलेक्ट करके रख लीजिए और फ्लावर्स के साथ पत्र को मिलाकर डिकॉक्शन बनाना चाहिए। फ्लावर्स का डिकॉक्शन इस अवस्था में लेना ज़्यादा सेफर है पत्र के अपेक्षा। इस तरह आपने जाना कि ये प्लांट हम अपने रोगों के निवारण के लिए, बुखार को ठीक करने के लिए, स्किन में अगर घाव है, घाव भर नहीं रहा है, पुराना ज्वर बना हुआ है, किसी बैक्टीरियल, फंगल, वायरल किसी भी तरह की एक्टिविटी अगर है तो ये ब्लड प्यूरिफिकेशन के माध्यम से, हिपेटोप्रोटेक्टिव के माध्यम से, फ्री रेडिकल स्केवेंजिंग के माध्यम से शरीर के विभिन्न टॉक्सिन्स को बाहर निकाल देता है। घुटनों का दर्द हो, चाहे inflammation हो, कुछ भी इस तरह से आपको अगर पेन हो रहा है तो यह ईजीली ठीक कर देता है। आप इसको यूज़ कर सकते हैं। सेफ्टी हमने आपको बताई, उसका विशेष ध्यान रखिए। ज़्यादा मात्रा में लेना कई बार प्रॉब्लम करता है, तो इसको कंट्रोल्ड अमाउंट में लीजिए। शहद के साथ मिला लेना बहुत अच्छा कैरियर का कार्य करता है शहद, तो शहद के मिला शहद के साथ मिलाकर इसका डिकॉक्शन पी सकते हैं। और ये बहुत अच्छा प्लांट है, इसको आप लीजिए। जानकारी आपको पसंद आए तो प्लीज़ शेयर ज़रूर कीजिए ताकि ज्ञान का प्रवाह सभी लोगों तक पहुंच सके। इन्हीं बातों के साथ मैं फिर आपके साथ एक नए प्लांट के साथ चर्चा करूंगा। आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार।